अमेरिकी कृषि विभाग यूएसडीए रिपोर्ट से पहले सीबीओटी सोयाबीन में सुधार देखने को मिल रहा है। दरअसल अनुमान है कि यूएसडीए ब्राजील में सोयाबीन उत्पादन में कटौती करेगा, लेकिन अर्जेंटीना के उत्पादन में बढ़ोतरी के आसार हैं। पाम तेल में तेजी के कारण सोया तेल वायदा बढ़त के साथ कारोबार करता देखा गया है। साथ ही इसका असर हाजिर बाजारों पर भी देखने को मिल रहा है। वही देखा जाए तो जनवरी में मलेशिया का पाम तेल उत्पादन 11 प्रतिशत तक गिरा है। पाम तेल के कमजोर उत्पादन से निकट भविष्य में केएलसीई को सपोर्ट मिल सकता है। आपको बता दें कि चीनी नव वर्ष के लिए डालियान बाजार इस शुक्रवार पूरे एक सप्ताह के लिए बंद रहेगा, जिसके चलते चीन से मांग धीमी रहेगी। चीन के लंबी छुट्टियों से वापस आने पर ही नई खरीदारी से मांग को सपोर्ट मिलेगा। फरवरी में पाम तेल का सेंटीमेंट न्यूट्रल दिख रहा है और कीमतें सीमित दायरे में रहने की उम्मीद है। होली और रमजान से पहले भारत की मांग और चीन की ताज़ा खरीदारी से मार्च में पाम तेल मजबूत रहने का अनुमान है। Bureau report, Market Times TV.